नमस्कार दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल Rakesh baloda jhunjhunu पे स्वागत है। तो आज इस वीडियो में अपन क्या बात करेंगे वो आपने टाइटल देख ही लिया होगा। अपन बात करेंगे बिहार लाइब्रेरियन के बारे में, यानी कि बिहार लाइब्रेरियन 2021 की जो वैकेंसी आने वाली है, अभी जस्ट ही आपको पता है कि कुछ दिनों में वैकेंसी आने वाली है, उनके बारे में बात करेंगे अपन। और उस वैकेंसी के बारे में जो महत्वपूर्ण आपकी बातें हैं उनके बारे में बात करेंगे। कौन कौन सी बातों के बारे में बात करेंगे, तो बात करेंगे सबसे पहले आपका जो टॉपिक है कि बिहार लाइब्रेरियन की तैयारी कैसे करें। कि बिहार में आपको पता है कि 2008 के बाद, आपको पता है 2008 के बाद पह-, पहली बार क्या है कि पुस्तकालय अध्यक्ष की बहाली आने वाली है, यानी कि लाइब्रेरियन की वैकेंसी आने वाली है। तो अपन सबसे पहले तो ये बात को क्लियर करेंगे कि बिहार लाइब्रेरियन की तैयारी कैसे करें, बिहार लाइब्रेरियन के लिए कौन सी बुक पढ़ें, या अपन और भी बातें करें, यानी कि बिहार लाइब्रेरियन की तैयारी घर बैठे कैसे करें। सर बिहार लाइब्रेरी में कौन सा सिलेबस होगा, अभी ऑफिशियल सिलेबस नहीं आया है, तो अपन उनके बारे में जो महत्वपूर्ण टॉपिकों के बारे में बात कर लेंगे। देखो कि ये जो टॉपिक है इनके बारे में अपन थोड़ा थोड़ा डिटेल पूर्वक बात करेंगे कि ये टॉपिक है जो प्रत्येक एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके बाद अपन बात करेंगे कि सर बिहार लाइब्रेरी में कौन सी बुक पढ़े, यानी कि सबसे बेस्ट बुक कौन सी है सर बिहार लाइब्रेरियन के लिए, वो बातें करेंगे इस वीडियो में। सर बिहार लाइब्रेरियन के क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, यानी कि सर बिहार लाइब्रेरियन जो वैकेंसी आने वाली है उनके लिए क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, यानी कि अपने की बात करेंगे सीलिब भी मांगेगा या सर बीलिस होगी या सर एमलिस होगी या अन्य कोई एग्जाम होगी। तो आपको पता है कि स्कूल लाइब्रेरियन के लिए वैकेंसी आ रही है तो आपकी सीलिब और बीलिस एक जो क्वालिफिकेशन है उसके आधार पर ही निर्धारित किया जाएगा। तो इन सभी बातों का अपन आज इस वीडियो में बात करेंगे। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको लाइब्रेरियन से संबंधित 150 प्लस वीडियो हैं जो मिल जाएंगे। इसके साथ साथ ही जो क्वेश्चन की pdf है वो भी हमारे यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में link दिया गया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। लाइब्रेरी से संबंधित या बिहार लाइब्रेरी संबंधित कोई अन्य महत्वपूर्ण जानकारी होगी तो भी वो इस वीडियो में अपन शेयर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो आप पूरा देखें, आपके सारे डाउट क्या हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। जितने भी आपके डाउट हैं वो इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा। तो अपन सबसे पहले बात कर लेते हैं, यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल Rakesh baloda jhunjhunu को सब्सक्राइब कर लें। कोई भी कमेंट क्वेश्चन थोड़ी है तो आप इस व्हाट्सअप नंबर पे शेयर कर सकते हैं। चलो इन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं की अपन बात कर लेंगे। नीचे भी दो तीन पॉइंट देखेंगे कि सर बिहार लाइब्रेरी में जो पेपर होगा वो किस लेवल का होगा, यानी कि उसका लेवल क्या होगा। तो लेवल आपको पता है कि यदि सीलिब मांगेगा क्वालिफिकेशन में तो सीलिब लेवल का होगा, यदि बीलिस मांगेगा बैचलर इन लाइब्रेरी साइंस तो बीलिस लेवल का होगा। या अपन और भी महत्वपूर्ण बात करेंगे सर bihar library vacancy कब तक आएगी, तो बिहार लाइब्रेरियन vacancy आपको पता है कि जल्दी आने वाली है, क्योंकि इस बार जो बिहार सरकार है वो लाइब्रेरियन की आठ अठारह सौ प्लस यानी कि अठारह सौ प्लस वैकेंसी निकालने में है। क्योंकि इसको आपको अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो उन्होंने जिलों से, जो जिलों से शिक्षा अधिकारी ने क्या है कि जिलों से जो खाली पद हैं, यानी कि 2008 के बाद जितने भी खाली पद रहे हैं लाइब्रेरियन के, उनके बारे में क्या कहे उन्होंने ब्यौरा मांगा है। या अपन बात करें कि सर बिहार लाइब्रेरी vacancy में कुल कितनी पोस्टें होंगी, तो पोस्टें आपने मैंने बताई थी कि 1800 प्लस होंगी, यानी कि एक छोटा सा वीडियो कल परसों हमने डाला भी था। अब अपन बात कर लेते हैं कि सिलेबस के बारे में कि सर बिहार लाइब्रेरी में जो सिलेबस अभी ऑफिशियल सिलेबस जारी नहीं हुआ है, लेकिन हम कौन कौन से टॉपिक पढ़े जो हमारा बिहार लाइब्रेरियन की अच्छे से तैयारी हो जाए घर बैठे, किसी प्रकार की कोई कोचिंग का कोर्स परचेज नहीं करना है, कुछ और नहीं करना है, सारा कुछ मटेरियल हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। अब अपन बात करें सबसे पहले कि fundamental of the library and information science, ये पुस्तकालय विज्ञान का सबसे पहला टॉपिक है। आप नए हैं तो अपन यानी कि छोटे छोटे बेसिक से बात करेंगे सिलेबस के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि फंडामेंटल यानी कि पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान की मौलिक अवधारणा। पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान की मौलिक अवधारणा के बारे में ध्यान रखना, कंसेप्ट ऑफ लाइब्रेरी, पुस्तकालय अवधारणा, यानी कि सबसे पहले जो पुस्तकालय यानी कि लाइब्रेरी शब्द है वो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में मिला, किस प्रकार से लाइब्रेरी के साथ साइंस शब्द का प्रयोग हुआ, लाइब्रेरी-साइंस शब्द के साथ इंफॉर्मेशन शब्द का प्रयोग हुआ। भारत में सबसे पहले बात करें पुस्तकालय विज्ञान की तो बड़ौदा के राजा थे गुजर, जो गुजरात के, उनके द्वारा। तो इस प्रकार की जो छोटी छोटी अवधारणाएं उनको ध्यान रखना। सूचना समाज यानी कि पुस्तकालय सूचना समाज के बारे में ध्यान रखना है कि पुस्तकालय है वो सूचना जो समाज को क्या करता है, एक सुसभ्य नागरिक प्रदान करने की कोशिश करता है। इसके बाद अपन बात कर ले लाइब्रेरी रिसोर्स शेयरिंग यानी कि पुस्तकालय संसाधन सहभागिता। ये जो टॉपिक है ये प्रत्येक एग्जाम में पूछे जाते हैं, किसी भी प्रकार की छोटी से छोटी लाइब्रेरी के एग्जाम हो, चाहे वो सीलिप लेवल पे हो यानी कि सर्टिफिकेट इन लाइब्रेरी साइंस या BLiss level bachelor of library science, दोनों जो छोटी से छोटी एग्जाम है ये टॉपिक हमेशा किसी भी प्रकार के एग्जाम में पूछे जाते हैं। इन टॉपिकों को आपको पहले तैयार कर लेना है, इसके बाद आपका जो ऑफिशियल सिलेबस आएगा उस पर वीडियो दोबारा बना दी जाएगी। इसके बाद अपन five laws of library science, पुस्तकालय विज्ञान के पांच सूत्र की, इनका प्रतिपादन कब हुआ सन उन्नीस सौ अट्ठाईस में, इनका प्रकाशन कब हुआ उन्नीस सौ इकतीस में, इसकी प्रस्तावना किसने लिखी, इसकी भूमिका किसने लिखी थी, कहाँ से डॉक्टर एस आर रंगनाथ ने पांच पुस्तकों जो पुस्तकालय विज्ञान के पांच सूत्र उनको किया था, डॉक्टर एस आर रंगनाथन की कौन सी फर्स्ट पुस्तक थी five laws of library science. तो ये सारी बातें ध्यान रखनी है। इसके बाद अगला है ये टॉपिक है कि पुस्तकालय एवं सामाजिक संस्था, संस्था कर लेना इसको, पुस्तकालय एवं सामाजिक संस्था। तो पुस्तकालय एक सामाजिक संस्था है कि पुस्तकालय क्या करता है, समाज में क्या करता है, सुसभ्य नागरिक पैदा करता है, या समाज में पुस्तकालय वो एक औपचारिक प्रकार की शिक्षा शिक्षा या अनौपचारिक प्रकार की शिक्षा, किस प्रकार की शिक्षा प्रदान करता है, इन सभी बातों का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद अगला है कि टाइप ऑफ लाइब्रेरी, पुस्तकालय के प्रकार, किसी भी प्रकार के एग्जाम में देख लेना, ये सभी टॉपिक आपको मिल जाएंगे कि academic library, special library, public library यानी कि शैक्षणिक पुस्तकालय, विशिष्ट पुस्तकालय और सार्वजनिक पुस्तकालय, नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया यानी कि भारत का जो राष्ट्रीय पुस्तकालय है उसके बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सारा कुछ मटेरियल है हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको मिल जाएगा, टॉपिक वाइज टॉपिक भी मिल जाएगा और वैसे भी क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। अगला है कि role and activities of organisation, महत्वपूर्ण पुस्तकालय संघ और उनकी गतिविधियाँ। जो ये चार संघ हैं ये तो हमेशा पूछे जाते हैं, यानी कि चार संघ यानी कि I L A Indian library association, IFLA, UNESCO, triple L F. तो इनके बारे में ध्यान रखना। इसके अलावा आपके और कौन कौन से होते हैं, तो और होते हैं ए एल ए। इसके बाद बात करें कि एल ए, इसके बाद बात करें कि फीड। ये क्या है कि आपके सिलेबस के आधार पर अपन करवाने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपको इन चार संघों को पहले पढ़ लेना है। किसी भी प्रकार के एग्जाम हो ये चार संघ तो पूछे ही जाते हैं, जबकि A L A, L A, feed, आइसलिक, आइसलिक, एटलिस, एटलिस, तो ये आपको ध्यान रखना है कि आइसलिक, एटलिस ये आपके सिलेबस के अनुसार आपको पढ़ने हैं, क्योंकि ये क्या पता पूछे जाएं या ना पूछे जाएं, तो इनको थोड़ा ध्यान रखना। इसके बाद बात करें कि लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, पुस्तकालय वर्गीकरण में आपको क्या पढ़ना है, क्योंकि ये जो सारे टॉपिक हैं ये आपके पूछे जाने लायक हैं। इनके पुस्तकालय वर्गीकरण में आपको क्या पढ़ना है, नीड, पर्पोज एंड फंक्शन, यानी कि पुस्तकालय वर्गीकरण की आवश्यकता, यानी कि पुस्तकालय वर्गीकरण की आवश्यकता, यानी कि पुस्तकालय में आवश्यक क्यों है, पुस्तकालय में आवश्यक क्यों है वर्गीकरण। यदि वर्गीकरण ही नहीं करेंगे तो पुस्तकें इधर उधर बिखरी होंगी, तो बिखरी होंगी तो पुस्तकों का क्या करना, वर्गीकरण, यानी कि उनको व्यवस्थित करना बहुत ही जरूरी है। क्योंकि आपको पता है पुस्तकालय में व्यवस्थित पुस्तकें होंगी तो एक प्रत्येक जो लाइब्रेरियन होता है उसको सही तरीके से पुस्तक मिलेगी, पाठक को सही पुस्तक, यानी कि इसका सीधा सीधा सूत्र है कि सही समय पर सही पाठक को सही पुस्तक प्रदान करना, यानी कि पाठक का समय बचाएं। वो क्या है कि पाठक का समय तभी बच सकता है जब पुस्तकालय में पुस्तकें क्या होंगी, व्यवस्थित होंगी। तो इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं पुस्तकालय वर्गीकरण से। इसके उद्देश्य क्या है, इसके कार्य क्या है, इनके पुस्तकालय वर्गीकरण के कार्य क्या है। इसके बाद बात कर लेते हैं, इसके बाद main features of colon classification, यानी कि द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति की मुख्य विशेषताएं, इनकी बात कर लेते हैं। सीसी के, सीसी के जो सात एडिशन आए थे उनके बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ लेना है कि पीएमएसटी का प्रयोग किस एडिशन में किया गया, या अपन बात कर लेते हैं कि कौन सा एडिशन एक मुक्त पक्षात्मक था, कौन सा किस प्रकार से था, वो सारे हमने यूट्यूब चैनल पे वीडियो डाल रखे हैं। इस प्रकार से आप थोड़ा बेसिक पढ़ सकते हैं। ये क्या है कि बेसिक है, इसके बाद डीप भी पढ़ाएंगे। जैसे कि दो के बारे में दिया है, यानी कि डेवी डेसिमल क्लासिफिकेशन, दशमलव वर्गीकरण पद्धति, यानी कि मेलविन डेवी ने बनाई सन अठारह सौ छिहत्तर में, सबसे लोकप्रिय वर्गीकरण पद्धति है। किस क्यों अपन लोकप्रिय वर्गीकरण पद्धति कह सकते हैं, क्योंकि इसके अभी तक तेईस एडिशन आए हैं। इसका इस वर्गीकरण पद्धति का पैंतीस प्लस भाषाओं में क्या किया जा चुका है, अनुवाद किया जा चुका है। क्योंकि ये वीडियो है अपन लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस से संबंधित ही वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करते हैं, मेरे द्वारा अपलोड किए जाते हैं। इसके बाद अपन बात कर लेते हैं कि डीडीसी की और भी महत्वपूर्ण बात है कि कौन सा इसका इलेक्ट्रॉनिक एडिशन है, कौन सा इसका संक्षिप्त एडिशन है, मानक एडिशन है, या इसका संक्षिप्त एडिशन सन अठारह सौ पचानवे में पहला आया था, इसका कौन सा मानक यानी कि स्टैंडर्ड एडिशन है, कोई कौन से एडिशन में फोनिक शेड्यूल का प्रयोग किया गया, ये सारी बातें आपको थोड़ा थोड़ा क्या करना पढ़ लेना है। इसके बाद बात करें यूडीसी, यूडीसी के बारे में पढ़ लेना है कि यूडीसी जो पद्धति वो कब बनी थी, सन उन्नीस सौ पाँच में, किसके द्वारा बनाई गई, फीड, हेनरी ला फोंटेन और एक व्यक्ति और था, इन दो व्यक्तियों के द्वारा बनाई गई थी। तो ये छोटी छोटी बात कर लें, जैसे कि आपको अभी L C C S C यानी कि L C C library of Congress classification, subject classification, expensive classification, S C, इनको नहीं पढ़ना। R I C, B S O, इनको एक बार नहीं पढ़ना, क्योंकि ये क्या है कि प्रत्येक जो सिलेबस होता है उसमें नहीं पूछी जाती है। इसके बाद अगला है कि अपना लाइब्रेरी कैटलॉग। लाइब्रेरी कैटलॉग में भी आपको वही बातें पढ़नी है जो महत्वपूर्ण है और पूछी गई है एग्जाम में, क्योंकि जो मेन सिलेबस होता है वो जारी होने के बाद होता है, लेकिन ये टॉपिक है ये प्रत्येक प्रकार के एग्जाम में आते हैं, चाहे छोटी से छोटी लाइब्रेरी किसी भी प्रकार के एग्जाम हो। पुस्तकालय सूचीकरण, तो पुस्तकालय सूचीकरण नीड पर्पोज एंड फंक्शन, पुस्तकालय सूचीकरण की आवश्यकता, पुस्तकालय सूची पुस्तकालय में आवश्यक क्यों है, इसके बाद उसका उद्देश्य, उसके कार्य, यानी कि बहुत एक विद्वान हुए थे, जैसे एक सी ए कट्टर नाम के व्यक्ति थे जिन्होंने एक परिभाषा दी थी कि पुस्तकालय सूची पुस्तकालय में व्यवस्थित पुस्तकालयों की एक निश्चित योजना अनुसार सूची है। तो इसके इस प्रकार जो परिभाषाएं हैं उनको थोड़ा पढ़ लेना ध्यानपूर्वक। इसके बाद classified catalogue code triple C के बारे में बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। A C R two subject catalogue and chain procedure, यानी कि सब्जेक्ट कैटलॉग की बात करें तो विशेष शीर्षक निर्माण की जो विधियां हैं L C S H, L S H यानी मेस, इसके बाद और भी बात करें चेन प्रोसीडर, ओपेक, इनके बारे में थोड़ा थोड़ा ध्यानपूर्वक पढ़ लेना, क्योंकि ये सारे क्या है कि पूछे जाते हैं। इनके लिए कौन सी बुक पढ़ें तो आपको बुक भी बताएंगे कि कौन सी बुक पढ़ें, बुक में कितना क्या ऑथेंटिक मैटर है, क्या क्या है, वो सारी बातें करेंगे इस वीडियो में। अगला अपना क्या है कि library organisation and management. Library organisation यानी कि पुस्तकालय संगठन एवं प्रबंधन से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं किसी भी प्रकार के एग्जाम हो। लाइब्रेरी एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि पुस्तकालय प्रशासन या पुस्तकालय समिति, पुस्तकालय समिति तो समिति या पुस्तकालय समिति या प्रशासन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि पुस्तकालय समिति के कार्य कौन कौन से हैं, पुस्तकालय प्रशासन के क्या कार्य होते हैं पुस्तकालय में, इनकी क्या क्या कार्य करने का काम करता है। इसके बाद बात करें सेक्शन ऑफ लाइब्रेरी यानी कि पुस्तकालय के विभाग, कौन कौन से विभाग होते हैं पुस्तकालय में, उन विभागों के बारे में किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं कि सबसे पहले पुस्तकों को खरीदने का कार्य कौन सा विभाग करता है, पुस्तकों को सूची यानी पुस्तकों की सूचीकरण वर्गीकरण का कार्य कौन सा विभाग करता है, सूची पत्रकों का निर्माण कौन सा विभाग करता है, पाठकों के मध्य आदान प्रदान कौन सा विभाग करता है, पुस्तकालय का कौन सा विभाग हृदय स्थल होता है, पत्रिकाओं का आदान प्रदान कौन सा विभाग करता है, बुक विभाग क्या कार्य करता है, मेंटेनेंस सेक्शन अनुरक्षण विभाग क्या कार्य करता है, ये सारे क्या होते हैं पुस्तकालय के विभाग होते हैं। इनके बारे में थोड़ा पढ़ लेना है। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सारी जानकारी आपको यूट्यूब चैनल के माध्यम से मिल जाएगी बिहार लाइब्रेरियन की। अगला है कि सर्कुलेशन विभाग निवारक और ब्राउन जो पत्ती है कि निवारक जॉन कॉटन डाना के द्वारा बनाई गई थी, ब्राउन नीना ब्राउन के द्वारा बनाई गई थी, कहाँ बनाई गई, अमेरिका में बनाई गई थी। तो ये क्या आती है सर्कुलेशन विभाग, यानी कि आपको पता है कि आदान प्रदान विभाग की जो वर्गीकरण पद्धतियां हैं, एक एक्विजिशन सेक्शन जिसे हम हिंदी में बोलते हैं अर्जन विभाग या अधिग्रहण विभाग, जो पुस्तक चयन का कार्य करता है, इनकी बुक सिलेक्शन का कार्य करता है, बुक सिलेक्शन का कार्य करता है। इसके बाद बात कर लेते हैं कि ये क्या करता है, क्रय करने का कार्य करता है, पुस्तक को चयन करता है, उसके बाद क्रय करता है, उसके बाद उसको क्या परिग्रहण कार्य यानी कि पुस्तकालय में लेकर उनको क्या करता है, पुस्तकालय में ऐड करने का कार्य करता है। तो इस प्रकार के कार्य होते हैं वो ये विभाग करता है। Book book selection, care and repair यानी कि बाइंडिंग एंड, तो आपको पता है कि जो बुक सिलेक्शन का कार्य, या अपन बात करें कि जिलबंदी का कार्य कौन सा विभाग करता है, या अपन अन्य प्रकार की जो भी जर्नल या पत्री पत्रिकाओं से संबंधित कौन सा विभाग करता है, तो ये सारा आपको थोड़ा सा पढ़ लेना है अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से। स्टॉक वेरिफिकेशन या स्टॉक रेप्टिकेशन या वेरिफिकेशन, तो भौतिक सत्यापन का कार्य कौन सा विभाग करता है, भौतिक सत्यापन पुस्तकालय में जरूरी क्यों है, क्यों जरूरी है पुस्तकालय में भौतिक सत्यापन, क्योंकि आपको पता है एक साल में जो पुस्तकें कटी फटी होती हैं उनको जिलबंदी के लिए कौन सा विभाग भेजता है, तो ये विभाग भेजता है। किस विभाग के पास, तो अनुरक्षण विभाग के पास भेजता है, या इसे वार्षिक सत्यापन के नाम से जानते हैं। इस प्रकार की छोटी बातें आपको पढ़ लेनी है। टेक्निकल प्रोसीजिंग सेक्शन यानी कि टेक्निकल सेक्शन तकनीकी विभाग के बारे में, मेंटेनेंस सेक्शन बता ही दिया मैंने आपको। ओपन एक्सेस सिस्टम यानी कि मुक्त द्वार प्रवेश प्रणाली, भारत में मुक्त द्वार प्रवेश प्रणाली डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने शुरू की थी सन उन्नीस सौ सैंतीस में। जबकि विश्व में बात करें तो वो कौन थे आपके, जेड डी ब्राउन थे, जिन्होंने अवधारणा तो दी थी सन अठारह सौ बानवे में, लेकिन पूर्णतः लागू की अठारह सौ चौरानवे में। विश्व में कहाँ पे की थी, तो ये आपको पता ही ब्रिटेन में की थी। जेड डी ब्राउन का महत्वपूर्ण रोल है पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में। पुस्तकालय प्रदर्शनी यानी कि लाइब्रेरी डिस्प्ले क्या है, इसके बारे में वीडियो बनाएंगे। लाइब्रेरी रूल्स नियम यानी कि पुस्तकालय में कौन कौन से नियम कानून होते हैं जिनके तहत क्या करना है, पाठकों को उनका क्या करना पड़ता है, पालन करना पड़ता है। बजटिंग, पुस्तकालय में बजट, पुस्तकालय में बजट क्यों जरूरी है, पुस्तकालय में किस प्रकार के बजट होते हैं, पुस्तकालय में सात या आठ प्रकार के बजट होते हैं। जैसे कि अपन बात करें कि वन लाइन बजट और साहित्य बजट, शून्य आधारित बजट, पीपीबीएस या मुफ्त बजट, शून्य आधारित, ये सारे क्या होते हैं कि बजट के क्या प्रकार है, किस प्रकार से बजट निर्माण किया जाता है, वो अपन बात करेंगे वीडियो में, आगे वीडियो बढ़ाएंगे। Reference service and information source, संदर्भ सेवा और सूचना स्रोत के बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ लेना है, क्योंकि संदर्भ सेवा के बारे में कि सर्वप्रथम डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने भारत में संदर्भ सेवा कहाँ पे शुरू की थी, मद्रास विश्वविद्यालय में सन उन्नीस सौ सैंतीस के बारे में। या सूचना स्रोत के बारे में पढ़ लेना कि सूचना स्रोतों को हेंसन ने कितने भागों में बांटा था, डेनिस ग्रोगन ने कितने भागों में बांटा था, डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने कितने भागों में बांटा था, यानी कि दो भागों में, तीन भागों में, चार भागों में, किस आधार पर बांटा था डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने, किन दो व्यक्तियों ने किन आधार पर बांटा, उनको थोड़ा पढ़ लेना है। इसके बाद बात कर लेना कि लॉन्ग रेंज रेफरेंस सर्विस यानी कि दीर्घकालीन संदर्भ सेवा, डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने संदर्भ सेवा दो भागों में बताई थी, एक है शॉर्ट रेंज, एक है लॉन्ग रेंज, यानी कि दीर्घकालीन संदर्भ सेवा। या अपन बात करें कि दीर्घकालीन संदर्भ सेवा का अर्थ क्या होता है कि बहुत समय में क्या करना, उसको पूरी करना। जैसे कि तीस मिनट से लेकर सात दिन तक जो सेवा पूर्ण की जाती है वो क्या कहलाती है, दीर्घकालीन। लेकिन एक मिनट से लेकर तीस मिनट तक जो सेवा पूर्ण की जाती है वो कौन सी होती है, त्वरित संदर्भ सेवा होती है, यानी कि त्वरितकालीन संदर्भ सेवा। या इंटीग्रेशन के बारे में पढ़ लेना है। ऑर्गेनाइजेशन रेफरेंस डिपार्टमेंट, पुस्तकालय का संदर्भ विभाग, पुस्तकालय का संदर्भ विभाग क्या होता है, लाइब्रेरियन के जस्ट पीछे बना होता है। संदर्भ लाइब्रेरियन के कार्य क्या होते हैं, इस विभाग के द्वारा कौन कौन से कार्य संपादित किए जाते हैं, उनके बारे में पढ़ लेना है थोड़ा थोड़ा।
Reference service in school and public library, संदर्भ सेवा स्कूल व सार्वजनिक पुस्तकालय में। तो संदर्भ सेवा इनकी संदर्भ सेवा का बात यह है कि संदर्भ सेवा स्कूल में क्या कार्य करती है जबकि सार्वजनिक पुस्तकालय में क्या कार्य करती है, यानी कि पाठकों में रुचि, या अपन बात करें कि स्कूल में जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें रुचि पैदा करने का कार्य कौन करता है, तो वो कौन करता है, पुस्तकालय का संदर्भ विभाग करता है, यानी कि स्कूल लाइब्रेरियन का संदर्भ विभाग कार्य करता है ऐसा। या अपन बात करें कि need purpose and ready reference service, यानी कि त्वरित संदर्भ सेवा के उद्देश्य व आवश्यकता, त्वरित संदर्भ सेवा वो क्यों जरूरी है, पाठकों को इसे एक क्षण मात्र संदर्भ सेवा के नाम से भी कहा है डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने, यानी कि कोई भी पाठक क्वेश्चन पूछता है और उसको उसका जबी का यानी अंट टू अंट बात कर ले, यानी कि तुरंत उसका जवाब दिया जाता है, तो वो क्या होती है आपकी त्वरित संदर्भ सेवा होती है। इसके बाद बात कर ले कि क्वालिटी ऑफ रेफरेंस लाइब्रेरी है कि संदर्भ लाइब्रेरियन के गुण, एक जो पुस्तकालय में लाइब्रेरियन होता है उसमें किस प्रकार के गुण होने चाहिए, उसमें किस प्रकार के गुण होने चाहिए, यानी कि वो क्या होना चाहिए, एक सुभाषी होना चाहिए, उसका जो चरित्र है वो अच्छा होना चाहिए, उसकी चाल ढाल है वो क्या होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए, वो किसी नशे का जो प्रयोग है या नशे का सेवन नहीं करना होना चाहिए, इस प्रकार के क्या होना चाहिए, महत्वपूर्ण गुण होने चाहिए। तो अपन इस सभी बातों का इस वीडियो में थोड़ा सा डिस्कशन किया है। आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ, और किस प्रकार के टॉपिक की वीडियो बनाना चाहिए वो आपको कमेंट करना है। ये सारी बातें इस वीडियो में की आपने, और अपना यूट्यूब चैनल Rakesh baloda jhunjhunu को आपको सब्सक्राइब कर लेना यदि आप नए हैं तो। कोई भी क्वेश्चन थोड़ी है, कोई भी ओल्ड पेपर आप वीडियो लाइव रूप में लेके आना चाहते हैं तो वो इस व्हाट्सअप नंबर पर आप भेज सकते हैं। या अपन इसके लिए अगले वीडियो में बात करेंगे महत्वपूर्ण की जो भर्ती आने वाली है इससे संबंधित कोई और अपडेट होती है तो वो आपके हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको दे दी जाएगी। तो धन्यवाद दोस्तों।